हलो दोस्तो कैसे आप सब आसा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होने दोस्तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम बात करने वाले OTC मेडिसिन के बारे में जिसका फुल फम होता है Other Counter Medicine मतलब ऐसी दवाईया जिसके लिए आपको डॉक्टर के प्रेस्किप्शन की जवरत नहीं पड़ती यह मेडिसिन आसानी से आपको काउंटर पर मिल जाती है दोस्तो कुछ ऐसी मेडिसिन से जिसे हम अपने घर पर इमर्जंसी यूज के लिए रख सकते हैं क्योंकि बहुत सी ऐसी बिमारिया हैं जिसमें हमको तुरन्थ इलाज चाहिए होता है और कई बार इमर्जंसी भी होती है तो आज किस वीडियो में हम कुछ ऐसी मेडिसिन के बारे में बात करने जा रहे हैं इस वीडियो में हम आपको बीमारे के साथ उनके दवाई भी बताएंगे तो दोस्तों वीडियो करने जे पहले मैं ये बतादू ये वीडियो केवल आपकी जानकारी के लिए बनाई गई है इसमें कोई भी दवा बिना बीमारे की कनफरमेशन के आप किसी भी दवाई का इस्तिमाल ना करें आप अपने डॉक्टर से सला लें उसके बाद ही किसी दवाई का उप्योग करें तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम फीवर की दवाई के बारे में जानते हैं जो की commonly used किया जाता है दोस्तो हमारा सबसे पहला है पारसिटामूल, आईबोप्रोफेन, पैलिनोन इसका सीरप भी आता है जिसका इस्तमाल बच्चों में फीवर के टेटमेंट के लिए किया जाता है तो आगे बढ़ते हैं और पेन किलर्स के बारे में जानते हैं मतलब सरीर में दर्व के लिए दी जाने वाली दवायों के बारे में जानते हैं तो दोस्तो अक्सर इन दवायों का इस्तिमाल क्या जाता है तो हमारा सबसे पहला है आईबोप्रोफेन, बेंडैकलोफेनेक, एसिलोफेनेक और पारसिटामूल दोस्तो ये सभी मेडिसीन सरी में दर्व को ठीक करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है दोस्तो ये सभी मेडिसीन NSAID ग्रूप के अंडर आती है जिसका फुल फॉम है नन इस्टिरोइडल एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग्स तो अब आगे बढ़ते हैं और इसके बाद हम हेडेक यानि सर में दर्द के लिए दी जाने वाली दवाईयों के बारे में जानते हैं दोस्तो हमारा सबसे पहला है एस्प्रिन जो की डिस्प्रिन के नाम से भी मिलता है और इसके अलावा आप जहन्दो वाम या आइडेक्स वाम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अब दोस्तो इसके बाद है नौसिया एंड बॉमिटिंग यानि उल्टी आना या जीमी चलाना दोस्तो इनके लिए हमने दो मेडिसिन लिये हैं जिनका अक्सर यूज किया जाता है पहला है ओंडासेट्रोन और डॉमपेरिडोन दोस्तो ये दो जैनरिक नेम है इनके ब्रांड नेम से काफी सारी मेडिसिन आती है जिनका इस्तमाल नॉसिया और बॉमिटिंग के लिए किया जाता है अब हमारा अगला है गेस्टिक एंड एस्डिटी यानि गेस या एस्डिटी को ठीक करने वाली दवायां दोस्तो इनके लिए मेडिसिन्स हैं रेंटिडीन, पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल, और रेवेप्राजोल दोस्तो ये मेडिसिन PPI यानि प्रोटोन पंप इन्वेटर के अंडर आती है जिनका काम होता है पेट में एसिड को कम करना तो दोस्तो आज के लिए इतना ही मिलते आपसे अगली वीडियो में जिसमें हम और भी OTC मेडिसिन्स बताएंगे तो दोस्तो ऐसा ही मेडिसिन की जानकारियों के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें अपने दोस्तो के लाज सेर भी करें और आप हमें कमेंट में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा तो दोस्तो मिलते आपसे अगली वीडियो में धैन्यवाद जैन